यहाँ से इलेक्ट्रिक और सीएनजी बसें चालू होंगी और पूरे बिहार के लिए यहाँ से बसें रवाना होंगी, जैसे मुजफ्फरपुर, राजगीर, तीनों बिल्डिंग में दो सौ।
मतलब कि मान लीजिए बहुत सारा गाड़ी आ गया, कार आ गया, बाइक आ गया तो टेंशन नहीं।
यहाँ पे 200 200 बस की पार्किंग की व्यवस्था की गई है और 50 अलग से कबर्ड बस पार्किंग जो छाया के अंदर
हाँ। जो आम आदमी आएँगे उनका पार्किंग कहाँ है?
उनका लिए वेटिंग हॉल बना है अंदर में, waiting hall full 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 AC जो है उद्घाटन हो गया।
हम्म वेटिंग हॉल बना फुल AC है देखे हाँ। तो उद्घाटन तो हो चुका है, बस कब से चालू मतलब कि लोग कब से आए, कब से आएंगे लोग?
बस तो चालू हो गई है बस। अब लोग अब धीरे धीरे आना शुरू होंगे, बस तो चालू, बस चालू हो गई है।
बस चालू हो गई यहाँ से। अगर मान लीजिए मुझे अभी जाना है मुजफ्फरपुर तो जाएंगे, बस मिलेंगे?
हाँ हाँ बस यहाँ के लिए मिल जाएंगे, बस मिल जाएंगे आप।
नमस्कार, मैं हूं निकुल तिवारी और आप Live Cities देख रहे हैं। देखिए phulwari sharif में हम मौजूद हैं और नया वाला बस स्टैंड जो है वो आपको पीछे जरूर दिख रहा होगा और सारा पब्लिक जो है, सारा व्यूअर्स जो है वो टेंशन में है कि कौन कौन सा बस यहाँ से खुलेगा, क्या क्या यहाँ पे है। तो जितने भी प्रोजेक्ट मैनेजर यहाँ पे हैं, नाम बताइए अपना।
शशिधर द्विवेदी नाम है मेरा।
तो चलिए सबको बता दीजिए कि कौन कौन सा बस जो है वो यहाँ से खुलने वाला, बड़ा लोग टेंशन में है।
यहाँ से इलेक्ट्रिक और सीएनजी बसें चालू होंगी और पूरे बिहार के लिए यहाँ से बसें रवाना होंगी, जैसे मुजफ्फरपुर, राजगीर, दानापुर, छपरा, ऐसे
मुजफ्फरपुर, राजगीर, दाना, कौन?
दानापुर और भी बेगूसराय जितने और हाँ यहाँ से जो भी है सीएनजी और इलेक्ट्रिक बसें यहाँ से चालू होंगी।
हाँ, बेगूसराय भी जाएगा। हाँ, क्या क्या सुविधा दे रहे हैं वो भी तो बता दीजिए।
यहाँ पे पूरा जो है फ्री वाईफाई सुविधा रहेगी।
हम्म हम्म
यहाँ पे पार्किंग की व्यवस्था तीनों बिल्डिंग में दो सौ।
मतलब कि मान लीजिए बहुत सारा गाड़ी आ गया, कार आ गया, बाइक आ गया तो टेंशन नहीं।
यहाँ पे दो सौ 200 बस की पार्किंग की व्यवस्था की गई है और 50 अलग से कबर्ड बस पार्किंग जो छाया के अंदर
हाँ, जो आम आदमी आएंगे उनका पार्किंग कहाँ है?
उनका लिए वेटिंग हॉल बना है अंदर में, waiting hall full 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 AC जो है उसके लिए वेटिंग कक्ष है वहाँ पे, उसमें बैठ के अपना मजा ले सकते।
हम्म वेटिंग हॉल बना, full AC है, देखे हाँ।
उसके अलावा ये करीब एक सौ इकसठ करोड़ का में बन के तैयार है, उसमें बन के तैयार उद्घाटन हो गया।
कितना करोड़ लगा ये भी बता दीजिए लोग को। एक सौ इकसठ करोड़ लगा है। तो उद्घाटन तो हो चुका है, बस कब से चालू, मतलब कि लोग कब से आए, कब से आएंगे लोग?
बस तो चालू हो गई है बस। अब लोग अब धीरे धीरे आना शुरू होंगे, बस तो चालू, बस चालू हो गई है।
बस चालू हो गई यहाँ से। अगर मान लीजिए मुझे अभी जाना है मुजफ्फरपुर तो जाएंगे, बस मिलेंगे?
हाँ हाँ बस यहाँ के लिए मिल जाएंगे, बस मिल जाएंगे आपको अभी पक्का पक्का।
पक्का है? चलिए बस मिल जाएंगे। आप आ जाइए, आपका नाम क्या हुआ?
आशुतोष नारायण,
आशुतोष नारायण। आप यहाँ किस पोस्ट पे थे?
Site engineer.
तो ये बताइए कि क्या खास है, इतना करोड़ लगा है, लोग इतना दूर आके बस क्यों पकड़े, क्या खास है?
इस बिल्ड यहाँ यहाँ से बस पकड़ने का सबसे है कि आपको ये पटना का सेंटर है, ठीक है, और यहाँ से आपको नियरेस्ट जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं, टोटल डिस्ट्रिक्ट्स के यहाँ से बस का परिचालन होगा।
हम्म हम्म हम्म
और ऑलरेडी अभी यहाँ मुजफ्फरपुर वैशाली के तरफ परिचालन अभी चालू है, इवन छपरा का भी परिचालन चालू हो गया कुछ वीक पहले तो।
हम्म हम्म
और बाकी जो और डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जो दक्षिण बिहार के डिस्ट्रिक्ट्स हैं, उनका परिचालन बस मैक्स मिनिमम 15 टू 20 डेज चालू हो जाएगा, चालू हो जाएगा।
हम्म हम्म चालू हो जाएगा। ये बताइए इतना करोड़ रुपए लगा है तो हर चीज होगा, हर सुविधा सुविधा होगा।
पूरी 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 फैसिलिटी है। अगर कोई भी पैसेंजर जो जैसे कि मान लीजिए कि अगर आ रहा है, आने के बाद कहीं अगर कहीं जाना है, फिर आने में लेट हो रहा है, तो उसको पार्किंग की व्यवस्था उसके लिए स्पेशल है।
हाँ, देखे हैं कि दीदी का रसोई है अंदर कैफेटेरिया में, मतलब दीदी खाना बनाने वाली है कोई।
पूरा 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 आ, वो वो भी दीदी का रसोई नहीं, वो ऑलरेडी रसोई है, ठीक है।
हाँ
अब अगला जो भी ले, जो भी इनका वेंडर होगा वो कुछ नाम से दे दे, माँ का रसोई दे, दीदी का रसोई दे, वो अलग मैटर है।
हाँ हाँ।
बट वो ये टो, टोटल ट्वेंटी फोर बिल्डिंग्स हैं, तो चौबीस बिल्डिंग्स है।
और कितना टोटल कितना बिल्डिंग है ये बता दीजिए, हम तो दिखा दिए लोग को। चौबीस बिल्डिंग।
और ये bsrtc का हेडक्वार्टर है। अब जो सामने जो बिल्डिंग दिख रही है डीटीओ का हेडक्वार्टर है, डीटीओ बिल्डिंग नहीं, डीटीओ का हेडक्वार्टर है पूरा।
हाँ, और उस तरफ डीटीओ का बिल्डिंग, हेडक्वार्टर। अब तो गांधी मैदान से कोई रिश्ता नाता नहीं, लाइसेंस बनाना तो कहाँ आएंगे?
कोई रिश्ता नाता नहीं, पूरी कोई pariwahan parisar आइए, फुली वेल सेटल्ड कैंपस है pariwahan parisar का।
हाँ, और मुझे लग रहा है उधर है टेस्ट के लिए।
वो ड्राइविंग टेस्ट सेंटर है, वहाँ पे आपका बनेगा। उसके बाद तुरंत आपका लर्निंग लाइसेंस डीटीओ जाने के बजाय, गांधी मैदान जाने के बजाय यहीं से आपका तुरंत अप्रूव होकर के आपको हैंड टू हैंड।
चलिए, तो बिहार के लोगों को क्या बोलना चाहते हैं?
बिहार के लोगों के यही है कि अपना उनके लिए बहुत ही आप महत्वपूर्ण मतलब प्रोजेक्ट है, जिसके तहत उनको काम का बहुत आसानी से उनकी काम हो जाएगा।
चलिए, एक सौ इकसठ करोड़ रुपए लग के ये बेहतरीन जो बस स्टैंड है वो बन के तैयार है और चालू हो चुका है भैया। धीरे धीरे लोगों के कान में जाएगा, दिमाग में जाएगा, तो लोग मुजफ्फरपुर जाना हो, कहीं जाना हो, वो यहीं से जाएंगे। और प्रोजेक्ट मैनेजर जो मौजूद थे हमारे साथ वो साफ कह दिए कि कितना रुपए लगा है और कौन कौन सा बस यहाँ से जाने वाला है। कैफेटेरिया के बारे में भी बोले हैं और वेटिंग हॉल के बारे में भी बोले हैं और ये भी बता दिए कि कितना बस एक बार में यहाँ लगेगा और पार्किंग का भी सुविधा बता दी। अब देर किस बात का, अब आपको जाना होगा तो आना होगा इसी शानदार बिल्डिंग के पास और यहीं से आपको बस पकड़ना होगा। तो बस Live Cities के साथ बने रहे, चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें। धन्यवाद।